बड़ा अजीव सा सवाल मुझे किसी ने किया है कि आर्टिस्ट होने का फाइदा क्या है बड़ा फाइदा मुझे बतलाई है अगर कोई बंदा आर्टिस्ट है तो उसे उसका क्या फाइदा है देखिए आर्टिस्ट जो होते है न वो जब आर्ट में बिजी होता है जो वो अपनी सोचों अपने ख्यालात से मुबर्णो के काम कर रहा हूता है उसके पास अपने आर्ट में डूब के उस आर्ट को महसूस करने का बेहतरीन टाइम होता है आपके मौाशी फायदे आपके समाजी फायदे तो बात की बात है सबसे पहला फायदा ये है कि आप जब एक पेंटिंग बना रहे हैं तो आप कमस कम उस पर एक दिन लगा रहे हैं और उस दिन में आप इर्दगिर्द की तमाम सोचों तमाम वस्वसों से आजाद हैं और अगर आप नौजवान हैं तो आप फिर बेराहरवी से दूर है आर्ट एक ऐसा जूट है मैं कहूंगा एक ऐसा जूट है एक ऐसा खयाल है जो आपको सच की तलाश में ले जाता है आप अगर आर्टिस्ट है या आर्ट बनने के खुआ है तो आपको आर्ट उस सच की तरफ ले जाता है ख्याल की तरफ आज भी अगर आप देखें दुनिया में बहुत से ऐसी पुरानी इंशेंट पेंटिंग्स हैं जिन में तख्यूल में जहाज दिखाया गया है उड़ता हुआ कोई अजीब सा कोई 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 बॉक्स है वो उड़ रहा है कोई कोई बहुत सी चीजें हैं समंदर में जो बहरी जहाज और कश्टियां जल दी है तो बहुत पुरानी चीज़ है ना लेकिन आर्ट जो है ना इसके जरीए आप रेडिक्शन्स करते हैं इस इसके जरीए आप राये देते हैं, आर्टिस्ट्स आर गुड अपिनियन मेकर्स, देखिए जब आप डूब के काम करते हैं किसी भी आर्ट वर्क पे, इन फ्यूचर वो आपका असासा बना होता है, जब आर्टिस्ट इस दुनिया में नहीं रहता ना, तब इस दुनिया में जिन्दा रहता है और वो उस आर्ट की वज़े से जाना जा रहा होता है, अपने आर्ट को जिन्दा रखें और आर्ट में डूब के काम करें, वक्त आता है फिर कि जब वही आर्ट आपको समाजी और मौशी दोनों फवायत से मुस्तफीद करता है, आर्टिस्ट होने के बह मुख्तलिफ पेराएं में देखते हैं, हर चीज को मुख्तलिफ अंदाज में जाचते हैं, हर चीज को डिफर्ट जाविय से देखते हैं, आपको रंगों का बता होता है, आप इस खुबसूरत से मौसम को, इस रुट को, इस बारिश को बहतर अंदाज में जाए कर सकते हैं आपको ये रंग, ये महग, ये खुबसूरती बाती है आर्टिस्ट एक खास लोग होते हैं और आर्टिस्ट सिर्फ पेंटिंग करने वाले कोई नहीं कहते हैं आर्टिस्ट में सिंगर्स हैं, पोईट्री वाले पोईट्स हैं, एक्टर्स हैं फनोन लतीफा से तालुक रखने वाले बेशुमार लोग आर्ट, आर्ट के अलम बरदार है स्टूडन्स, आर्ट के मुतालिक कोई भी, ये बात बड़ी लंबी है मैं शॉर्ट वीडियोस बनाता हूँ, पांच मिनट से कम की मेरी वीडियोस इसलिए होती है ये मैं चाहता हूँ कि लंबी वीडियो को अकसर लोग नहीं देखते अगर ये दो चार मिनट की वीडियो है, अभी ये चार मिनट में मैं वीडियो खत्म कर रहा हूँ ये तीन मिनट और संतालिस सेकिंड हो गया है बाकी कोई ये बड़ी लंबी डिबेट है कि आर्ट बेसिकली आर्ट के फवायद क्या है आप मजीद इस से मतलिका सवालात है मुझसे कमेंट में पूर सकते हैं शुक्रीए